जानेंगे mazagon dock share को लेकर।
इस बीच mazagon dock के नतीजे आ गए हैं स्क्रीन पर और शेयर देख रहे हैं कि साढ़े तीन परसेंट ऊपर है। मार्जिन आठ परसेंट से बढ़कर सत्ताईस परसेंट, गजब का मार्जिन एक्सपेंशन है। आय देखते हैं, आय कितनी बढ़ी है, मुनाफा कितना बढ़ा है। आय साढ़े आठ परसेंट बढ़ी है, दो हज़ार तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए की आय आई है। और मुनाफे के फिगर पर भी नजर डालेंगे और मुनाफा बढ़ा है एक सौ इक्कीस परसेंट, यानी कि डबल से भी ज्यादा हो गया मुनाफा। mazagon dock के बहुत ही तगड़े नंबर हैं। सुमित जी, आप जरा इस पर राय दीजिए mazagon dock को लेकर। पांच हजार रुपए का शेयर है, तीन परसेंट ऊपर का, चार परसेंट ऊपर फिलहाल ट्रेड कर रहा है। कैसे लग रहा है आपको इसका चार्ट कैसा लग रहा है आपको?
अभिषेक जी देखिए, <clears throat> स्टॉक ने काफी अच्छा रनअप दिखाया था from the levels of 2500 till the levels of 5800। देखिए उसके बाद स्टॉक एक कंसोलिडेशन टू नेगेटिव जोन में था, लेकिन देखेंगे कि पिछले 5 से 7 सेशन से स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया है डेली के सुपर ट्रेंड में। अगर आप लगाएँगे तो 4500 का काफी अच्छा एक सपोर्ट एरिया बनाया हुआ है। लेकिन न्यू पोजीशन के लिए मैं यहाँ पे फिलहाल थोड़ा सा वेट करूँगा। जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है आप 4550 का एक स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए डेली क्लोजिंग पे, लेकिन न्यू एंट्री के लिए मैं यहाँ पे वेट करूँगा अगर स्टॉक 5200 को क्रॉस कर रहा है। अगर 5200 के ऊपर सस्टेन कर रहा है तो फिर एक फ्रेश बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन सकती है। जिनके पास ऑलरेडी होल्डिंग है, पिछला हाई एक यू बॉटम टारगेट आपका बन सकता है 5800। अगर वीकली क्लोजिंग 5800 के ऊपर आ रही है तो, तो फिर यहाँ से 6500 का आप टारगेट भी बना सकते हैं। तो जिनके पास है वो होल्ड रखें और न्यू के लिए थोड़ा सा वेट करें।
के लिए थोड़ा सा वेट करना है आपको, और जिनके पास है वो होल्ड करें। अट्ठावन सौ रुपये के हमने भाव देखे थे mazagon dock की जुलाई में, और वहां से शेयर फिसला। सिर्फ mazagon dock नहीं फिसला, तमाम पीएसयू जो भी थे ना वो सभी में हमने थोड़ी थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग देखी थी ऊपरी स्तरों पर, क्योंकि चले बहुत ज़्यादा थे तो ये प्रॉफिट टेकिंग आना लाजमी था। लेकिन जो ही नतीजा है, देखिए लोग ताक में बैठे हैं कि कौन सा मौका आए और कौन सी अच्छी चीज़ आए। कई बार होता है कि लोग ना, कोई अगर ट्रेंडिंग सेक्टर होता है, चढ़ने वाला शेयर होता है, तो उसके बारे में अच्छी खबरें सुनना चाहते हैं, और कोई गिर रहा होता है शेयर ना तो सुनना चाहते हैं कोई बुरी खबर आ जाए। वही हो रहा है। mazagon dock चार परसेंट ऊपर नतीजों के दम पर।